Welcome to NewsBABA YouTube channel. यहाँ तो हम बात करने वाले हैं कोरोना वायरस के चलते किसी भी भर्ती पर यानी कि रोजगार पर कोई भी असर नहीं पड़ने वाला है। योगी सरकार ने ऐलान किया है कि 15 लाख रोजगार देने की जो है तैयारी कर चुके हैं। जी हाँ दोस्तों, योगी सरकार भविष्य में 15 लाख रोजगार देने की तैयारी में जुट गई है। आपको बहुत जल्द 15 लाख रोजगार मिलने वाला है। महामारी कोरोना वायरस के चलते आप लोगों पर रोजगार पर यानी कि किसी भी भर्ती पर कोई भी असर नहीं पड़ने वाला है, ये स्पष्ट योगी आदित्यनाथ जी ने बोल दिया है। आपको बताने वाला हूँ, प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक जरूर वीडियो को स्किप ना करें। उससे पहले आप लोगों से एक रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आप चैनल पर नए हैं और पहली बार वीडियो पर विजिट किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर ले, साथ में घंटी वाले बटन को जरूर दबा ले। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने लॉकडाउन हटने के तुरंत बाद रोजगार के अवसर को पैदा करने व अर्थव्यवस्था को मजबूती देने की दिशा में काम शुरू कर दिया है। उन्होंने कहा कि 15 लाख लोगों को रोजगार दिलाने के लिए 3 से 6 महीने में ठोस कार्य योजनाएं बनाई जाए। इसके लिए विभाग अपनी अपनी योजनाएं एक हफ्ते में पेश करे। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने कहा कि एमएसएमई, ओडीओपी, एनआरएचएम, उद्यान एवं खाद्य संरक्षण, दीनदयाल उपाध्याय सौर योजना, कौशल विकास मिशन, खादी ग्रामोदय तथा मनरेगा के माध्यम से रोजगार सृजन के कार्यों में तेजी लाई जाए। उन्होंने कहा कि लॉकडाउन के बाद रोजगार सृजन और अर्थव्यवस्था को सुदृढ़ बनाने हेतु हमारे पास चुनौती भरा एक मुद्दा है, इसी के लिए अभी से तैयारी की जाए। मुख्यमंत्री गुरुवार को अपनी सरकारी अभ्यास आवास पर रोजगार सृजन संबंधी प्रस्तुतिकरण के अवसर पर अधिकारियों को निर्देशित कर रहे थे कि उन्होंने कहा कि मुख्यमंत्री अप्रेंटिसशिप प्रोत्साहन योजना के तहत युवाओं को उद्योगों में प्रशिक्षण के साथ साथ पच्चीस सौ रुपये मासिक प्रशिक्षण भत्ता प्रदान किए जाने की व्यवस्था भी की गई है। एक वर्ष में एक लाख युवाओं को यह सुविधा उपलब्ध कराई जाएगी। इस योजना के तहत दो लाख युवाओं को जोड़े जाने की कार्य योजनाएं बनाए जाने की संभावना को तलाश किया जाए। उन्होंने युवाओं को युवा हब के माध्यम से भी ज़्यादा से ज़्यादा रोजगार उपलब्ध कराने के निर्देश दिए हैं। योगी आदित्यनाथ ने भी बोला है कि आने वाली फ्यूचर में जो भर्तियां हैं उन पर भी कोई रोक ना हो, वो भी अपने टाइम पर और अपने हिसाब से उनको भी पूरा किया जाए। दोस्तों बहुत ही बड़ी खबर है आप लोगों के लिए, 15 लाख रोजगार योगी सरकार देने वाली है, उस पर जो है यहाँ पर कार्य शुरू हो चुका है। यानी कि आपका हर डिपार्टमेंट को बोल दिया गया तीन से छः महीने के अंदर ठोस कार्यक्रम अपना योजना बनाकर तैयार की जाए, जिससे कि फ्यूचर में फ्यूचर में पंद्रह लाख रोजगार दे सके। इसके साथ साथ पंचायती राज विभाग समाज कल्याण विभाग और साथ में कौशल विभाग और ग्रामोदय तथा मनरेगा के तहत जितने भी रोजगार है उनको जल्द से जल्द उपलब्ध कराया जाए और सभी कैंडिडेट को जो है यहाँ पर एक लिस्ट तैयार की जाए जिनको सभी को जो है बहुत ही जल्द तीन से छः महीने के अंदर एक लिस्ट बना करके उनको रोज़गार दिलाने की प्रक्रिया को पूरा कराया जाए। यहाँ दोस्तों, यहाँ पर जो है योगी सरकार ने साफ साफ बोला है कि पंद्रह लाख रोज़गार देने की हमने तैयारी शुरू कर दी है और बहुत ही जल्द छः से तीन से छः महीने के अंदर लिस्ट तैयार हो जाएगी, जिससे कि सभी को यहाँ पे रोज़गार पंद्रह लाख कैंडिडेट को रोज़गार दिलाया जाएगा। उसके साथ साथ अर्थव्यवस्था को भी मजबूत बना जाएगा। तो यहाँ पे बहुत अच्छी बात कही है योगी आदित्यनाथ जी ने यहाँ पे रोज़गार के बारे में कि जो कोरोना वायरस महामारी है इसके चलते कोई भी रोज़गार पर असर नहीं पड़ेगा। हम सभी कैंडिडेट को यहाँ पे रोज़गार देने की कोशिश कर रहे हैं, उनकी योजनाएँ बनाई जा रही है और जैसे ही योजनाएँ तैयार हो जाती है तो सभी को पंद्रह लाख रोज़गार हम देने की बहुत ही जल्द जो है यहाँ पे आपको रोज़गार दिलाने की जो है यहाँ पे तैयारी की गई है। तो पॉलिटेक्निक और आईटी से भी ले सहयोग। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे योगी आदित्यनाथ जी ने बोला है कि पॉलिटेक्निक और आईटी वाले जो है आईटीआई वाले, उनसे भी यहाँ पे सहयोग ले। मुख्यमंत्री ने कहा कि मोबाइल रिपेयरिंग के संबंध में भी प्रशिक्षण दिलाकर रोजगार सृजित किया जा सकता है। उन्होंने पॉलिटेक्निक, साइंस लैब, आईटीआई आदि के सहयोग से प्रशिक्षण दिए जाने की बात कही है। उन्होंने कहा कि लॉकडाउन के बाद युवाओं को लोन मेला और रोजगार मेला लगाकर रोजगार के अवसर उपलब्ध कराने के निर्देश दिए गए हैं। जी हाँ दोस्तों, यानी कि लॉकडाउन खत्म होते ही एक रोजगार मेला लगाया जाए, जिससे कि पॉलिटेक्निक और आईटीआई वाले जो है, जिनका भी जो भी डिपार्टमेंट है उसी के तहत उनको अच्छी नौकरी दिलाई जाए, उनको भी रोजगार सृजित किया जाए। तो आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक करें, साथ में इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर ले, साथ में घंटी वाले बटन को जरूर दबा लें। तो मिलते हैं कोई ऐसी लेटेस्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।